हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होप सो कि आप लोग खुश होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज की रेसिपी है chicken masala briyani. बिरयानी तो हर किसी की फेवरेट होती है और हर जगह अलग अलग तरीके से बनाई जाती है। तो आज मेरे स्टाइल से मेरी रेसिपी के साथ चलिए बनाते हैं chicken masala briyani. तो शुरू करते हैं बनाना। तो चिकन ले लिया है मैंने और चिकन में मैं ऐड कर लेती हूँ कर्ड, जिंजर गार्लिक का पेस्ट और सॉल्ट। मिक्स कर लेती हूँ उन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से। और जब तक ये होगा मैरिनेट तब तक मैं कर लेती हूँ अपनी बाकी सारी चीज़ों की प्रिपरेशन। फ्लेम ऑन कर लिया है मैंने, पैन रख दिया है। अब इसमें मैं डाल देती हूँ ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो गया है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ फ़ाइन कटी हुई अनियन। अनियन को मुझे गोल्डन फ्राई करना है। अनियन हमारी गोल्डन फ्राई हो गई है, अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। अब बचे हुए ऑयल में मैं डाल दूँगी मैरिनेट किया हुआ चिकन। चिकन को मैं तब तक भूनूँगी जब तक इसका सारा पानी सूख नहीं जाए। तो इसे मैं छोड़ देती हूँ, जब तक मेरा चिकन रेडी होगा तब तक मैं अपने सारे मसाले रेडी कर लेती हूँ। अनियन निकाल ली थी मैंने और साथ है मेरे पास कुछ ड्राई फ्रूट्स, इलायची, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, जावित्री और ज़ीरा। मैंने सबसे पहले जार में डाल दिया है ड्राई फ्रूट और इनको मैंने फ़ाइन पेस्ट बना लिया है इसका। और इसको मैं कर लेती हूँ साइड में। सेम उसी जार में मैं अब डाल दूँगी अपने स्पाइसेस और साथ ही मैं डाल दूँगी मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी ताकि वो स्मूथ पेस्ट बन जाए। पेस्ट रेडी हो गया है, इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ बोल में और बना लेते हैं अब अपना नेक्स्ट पेस्ट। इसमें मैं डाल दूँगी एक टमाटर और जो गोल्डन फ्राई करी हुई थी मेरी अनियन वो, और इसका एक अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेते हैं। तो ये रेडी हो गया है पेस्ट मेरा।
ये सारे मसाले मेरे रेडी हैं। अब मैं चिकन चेक कर लेती हूँ। चिकन मेरा अच्छी तरीके से भुन गया है, सारा पानी सूख गया है। अब इसको निकाल लेती हूँ मैं एक प्लेट में। अब चिकन निकालने के बाद जो ऑयल बचा है, इसी ऑयल में मैं डाल दूँगी मसाले जो पीस के रखे थे, ज़ीरा और गरम मसाले का पेस्ट, वो डाला है मैंने। अब इसको मैं अच्छे से भुन जाने तक का वेट करूँगी। अच्छी तरीके से ये मसाला मेरा भुन गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर और अनियन का पेस्ट जो मैंने बना कर के रखा था। इसको भी मैं पाँच मिनट के लिए भून लूँगी। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट का पेस्ट। ये भी अच्छी तरीके से हो गया है और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ चिकन। पाँच मिनट के लिए मैं इसे और पकाऊंगी। मसाला मेरा रेडी हो गया है। फ्लेम को कर लेती हूँ ऑफ़ और इसको कर लेती हूँ साइड में। और प्रिपरेशन करते हैं हम अब चावल बनाने की। फ्लेम को कर लिया है मैंने ऑन और रख दिया है पॉट। पॉट में मैं डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल गरम हो गया है। अब इसमें मैं डाल दे रही हूँ ज़ीरा, हरी मिर्च, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और दालचीनी। और साथ ही मैं डाल दूँगी वन स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। थोड़ा सा ऐड करूँगी पानी और नमक। और जब तक ये भुनते हैं मैं देख लेती हूँ चावल। चावल दो घंटे पहले से मैंने भिगो के रखे थे, इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है और इसको डाल देती हूँ मैं पॉट में। और साथ ही पानी चला लिया है मैंने इसे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दही। फिर से चला लेते हैं। चला लिया है मैंने। अब मैं इसको कवर कर दूँगी ढक्कन के साथ और पंद्रह मिनट के बाद मैं खोलूँगी। पंद्रह मिनट हो गए हैं। देखिए चावल मेरे ऑलमोस्ट रेडी हैं। मैं इसमें केवड़े जल के साथ कलर को मैंने मिक्स कर लिया था, वो मैं डाल रही हूँ ऊपर से और मैं फिर से इसको कवर कर दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट हो गए हैं और देखिए मेरे चावल रेडी हैं खिले खिले से और बिल्कुल बिखरे बिखरे। अब इसको मैं थोड़े से चावल अलग प्लेट में निकाल लूँगी।
और इसमें मैं लगा दूँगी चिकन की लेयर जो हमने मसाला रेडी करके रखा था। और थोड़ा सा और केवड़ा डाल रही हूँ मैं। अब मैंने जो राइस अलग किए हुए थे वो मैं सारे डाल दूँगी इसमें। सेट कर लिया है मैंने राइस को और ऊपर से मैं हरा धनिया और गोल्डन फ्राई करी हुई अनियन डाल रही हूँ और फिर से मैं इसको कवर कर दूँगी दस मिनट के लिए और बिल्कुल लो फ्लेम में। दस मिनट हो गए हैं और चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं प्लेट में। और फिर से थोड़ा सा हरा धनिया और गोल्डन अनियन डाल रही हूँ मैं। ये लीजिए, रेडी है मेरी chicken masala biryani. Hope so कि आज भी आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। If you like this recipe please do like, share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।